नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
नियोजन नीति रद्द होने के विरोध में विधानसभा घेराव करने पहुंचे हजारों छात्र। स्थानीय नियोजन नीति को लेकर राज्य भर के छात्र विधानसभा का घेराव करने पहुंचे। पुराने विधानसभा के पास हजारों की संख्या में छात्र जमा हुए। छात्रों का कहना है कि Jharkhand सरकार सुप्रीम कोर्ट न जाए, बल्कि फिर से नई नीति बनाकर स्थगित परीक्षाओं को जल्द से जल्द ले। छात्रों ने कहा है कि हर बार किसी न किसी कारण से परीक्षा या विज्ञापन रद्द हो जाता है, जिसका असर छात्रों के भविष्य पर पड़ता है। हमारी उम्र भी निकलती जा रही है। Jharkhand में नियमित तौर पर रिक्तियां भी नहीं निकल ली जाती। Hemant सरकार ने कहा था कि पाँच लाख नौकरी देंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। विद्यार्थियों ने बताया कि देर रात पुलिस कुछ विद्यार्थियों को गिरफ्तार भी किए हैं। विधानसभा घेराव करने जा रहे छात्रों को पुलिस ने रामगढ़ में रोका। नियोजन नीति रद्द होने के विरोध में विधानसभा घेराव करने जा रहे छात्रों को पुलिस ने रोक दिया है। इसके बाद छात्रों ने थाना गेट के नजदीक एनएच तैंतीस को जाम कर दिया। जाम करने की वजह से सड़क के दोनों ओर वाहनों की लंबी कतारें लग गई। इस दौरान छात्रों ने राज्य सरकार के विरुद्ध जमकर नारेबाजी भी की। बता दें कि छात्र संगठन द्वारा बुधवार को विधानसभा घेराव कार्यक्रम को लेकर पुलिस ने मंगलवार की रात से ही अलग अलग ठिकानों से छात्र संगठन से जुड़े कई छात्र नेताओं को हिरासत में लिया है। विधानसभा घेराव का फैसला बीते रविवार को मोराबादी स्थित बापू वाटिका में Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन के बैनर तले हुई थी। भानु प्रताप ने कहा, अगले चुनाव में युवा बताएंगे कितना प्यार करते हैं। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के तीसरे दिन लंच ब्रेक के बाद फिर से सदन की कार्रवाई शुरू हुई। कार्रवाई के दौरान भाजपा विधायक भानु प्रताप शाही ने कटौती प्रस्ताव पर चर्चा करते हुए कहा कि अगले चुनाव में युवा बताएंगे कि वो इस सरकार को कितना प्यार करते हैं। उन्होंने कहा है कि सरकार ने तय कर लिया है कि वो युवाओं को नौकरी नहीं देंगे। एक साल में पाँच लाख नौकरी देने का वादा करके महज तीन सौ सत्तावन नौकरी ही दिया गया। Hemant सरकार पुरानी नियोजन नीति को बदलकर नई नीति लाई, जो भेदभाव और तुष्टीकरण वाली नीति थी, इसलिए हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया। ईडी के डर से हेमंत सोरेन ने उन्नीस सौ बत्तीस लाया। रघुवर दास ने एक लाख लोगों को नौकरी दिया। वहीं Hemant सरकार ने नौवीं अनुसूची का खेल करके आदिवासी मूलवासी को धोखा दिया है। जनवरी 2023 से लागू होगा निजी कंपनियों में पचहत्तर प्रतिशत नौकरी का नियम। Jharkhand में निजी कंपनियों में पचहत्तर फीसदी स्थानीय युवाओं को रोजगार देने का नियम जनवरी 2023 में लागू हो जाएगा। प्रदेश के श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के तीसरे दिन विधायक प्रदीप यादव और विधायक सुदिव्य कुमार के सवालों के जवाब में बुधवार को जानकारी दी। इस योजना के लागू होने में देरी के लिए प्रदीप यादव और सुदिव्य कुमार दोनों ने हेमंत सोरेन सरकार की खिंचाई भी की। दोनों विधायकों ने वर्ष 2021 में विधानसभा से पारित इस कानून को स्थानीय बेरोजगार युवाओं के लिए वरदान करार दिया। साथ ही कहा है कि अगर सरकार सख्ती से इसे लागू नहीं करेगी तो Jharkhand के युवाओं को नौकरी नहीं मिलेगी। प्रदीप यादव ने कहा है कि वर्ष 2021 में इस कानून को सदन ने पारित किया। सितंबर 2022 में इसे अधिसूचना कर दिया गया। नियम था कि 30 दिन के भीतर सभी नियोक्ता श्रम एवं रोजगार विभाग में अपना पंजीयन करवाएंगे।
तीसरे दिन Jharkhand विधानसभा का सत्र हंगामेदार, उन्नीस सौ बत्तीस खतियान का मुद्दा गरमाया। Jharkhand विधानसभा शीतकालीन सत्र का आज तीसरा दिन हंगामेदार रहा। बीजेपी विधायकों ने विधानसभा की कार्रवाई शुरू होने से पहले ही प्रदर्शन करना शुरू कर दिया था। हंगामे और शोर शराबे के बीच विधानसभा में प्रश्नकाल की शुरुआत हुई, लेकिन बीजेपी विधायकों ने सदन के अंदर भी सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते रहे। सदन की कार्रवाई बाधित होता देख अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने उनसे शांत रहने का आग्रह किया, तब जाकर विधानसभा की कार्रवाई सुचारू रूप से शुरू हुई। सदन की कार्रवाई शुरू होने के बाद नियोजन नीति, उन्नीस सौ बत्तीस खतियान और Jharkhand आंदोलनकारियों का मुद्दा छाया रहा। पूर्व उप मुख्यमंत्री और सिल्ली विधायक सुदेश महतो ने सवाल किया कि कितने आंदोलनकारियों को राज्य सरकार अब तक चिन्हित कर पाई है और उन लोगों को वर्तमान में क्या क्या सुविधा मिल रही है। उनके इस बात का समर्थन विधायक दीपक बिरुआ ने भी किया, जिसके जवाब में मंत्री आलमगीर आलम ने जवाब दिया है कि राज्य सरकार Jharkhand आंदोलन में भाग लेने वाले परिजनों को नौकरी देने का काम कर रही है। सिंगल यूज प्लास्टिक पर रोक, फिर भी कचरा में सत्तर प्रतिशत पॉलीथीन। सिंगल यूज प्लास्टिक के उपयोग पर एक जुलाई से सरकार ने देश भर में रोक लगा रखी है। रोक पर अमल करने के लिए निकायों की टीम मकसद कर रही है। इसके बावजूद हर माह शहर के कचरा में सत्तर प्रतिशत तक अमानक पॉलीथीन पहुंच रहा है। बता दें, बड़ा सवाल यह है कि अगर प्रशासनिक टीम कार्रवाई कर रही है तो प्रतिबंधित पॉलीथीन कैसे बाजार और घरों से होता हुआ कचरा में पहुंच रहा है। दरअसल सिंगल यूज प्लास्टिक का इस्तेमाल दुकानों, फल ठेला, होटल, सब्जी, चिकन मटन की दुकानों में हो रहा है। प्रशासनिक टीम यहां से कुछ माल जब्त कर Ranchi की खानापूर्ति कर लेती है। सामाजिक प्रगति सूचकांक में Jharkhand का प्रदर्शन कम। प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद ने मंगलवार को राज्यों के सामाजिक प्रगति सूचकांक को लेकर एक रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट में एक तरफ जहां पांडुचेरी, लक्षद्वीप और गोवा का प्रदर्शन सबसे अच्छा रहा है, वहीं Jharkhand और बिहार का प्रदर्शन सबसे खराब आंका गया। रिपोर्ट के मुताबिक Jharkhand का एसपीआई स्कोर सबसे कम तैंतालीस पॉइंट नौ पाँच और बिहार का एसपीआई स्कोर चौवालीस पॉइंट चार सात रहा है। रिपोर्ट में छत्तीस राज्यों एवं संघ शासित प्रदेशों और देश के सात सौ सात जिलों को सामाजिक प्रगति के विभिन्न मानकों पर उनके प्रदर्शन के आधार पर आंका गया है। नियोजन नीति पर 24 दिसंबर तक का अल्टीमेटम। Jharkhand हाई कोर्ट ने Hemant सरकार की नियोजन नीति को रद्द कर दिया है। नियोजन नीति रद्द होने से विभिन्न विभागों में नियुक्ति के लिए निकाली गई तेरह हजार से ज़्यादा वैकेंसी रद्द हो गई है। इसे लेकर छात्र गुस्से में है। रैली में शामिल युवाओं का आरोप है कि सरकार जानबूझकर ऐसी नियोजन नीति बनाती है जो आगे जाकर कोर्ट से खारिज हो जाती है। सरकार की मंशा रोजगार देने की नहीं लगती। छात्र छात्राओं की मांग थी कि Hemant सरकार जल्द से जल्द ठोस नियोजन नीति लाकर रिक्त पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करे, अन्यथा बड़ा आंदोलन होगा। बता दें, Jharkhand यूथ एसोसिएशन के संयोजक सफ़ी इमाम ने कहा है कि यदि सरकार 24 दिसंबर तक नियोजन नीति को लेकर कोई ठोस फैसला नहीं लेती तो राज्य भर में छात्र बड़ा आंदोलन करेंगे।
स्वास्थ्य कर्मी प्रोत्साहन सम्मान योजना की होगी शुरुआत। Jharkhand में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत संचालित स्वास्थ्य योजनाओं को प्रभावी बनाया जाएगा। इसके बेहतर क्रियान्वयन के लिए स्वास्थ्य विभाग Jharkhand स्वास्थ्य कर्मी प्रोत्साहन सम्मान योजना लागू करने जा रहा है। इसके तहत स्वास्थ्य विभाग राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन Jharkhand के अंतर्गत संचालित विभिन्न स्वास्थ्य कार्यक्रमों में प्रखंड, जिला और राज्य स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले कर्मियों और कर्मी दलों को प्रोत्साहित करने के लिए सम्मानित करेगा। Jharkhand के नज़दीकी बैंकों से टैग किए जाएंगे सरकारी स्कूल। Jharkhand के सरकारी स्कूलों को बैंकों से टैग किया जाएगा। नज़दीकी बैंकों से टैग होने के बाद विद्यालयों के प्रधानाध्यापक की जिम्मेदारी होगी कि संबंधित विद्यालय के सभी छात्र छात्राओं का बैंक खाता खुल सके। इसके साथ साथ संबंधित स्कूल साधन सेवी और प्रखंड साधन सेवी की भी यह जवाबदेही होगी। इसमें कहा गया है कि जिन विद्यालयों के सभी विद्यार्थियों के बैंक में खाते खुल जाएं, उस विद्यालय प्रधानाध्यापक को सम्मानित भी किया जाएगा। इसके अलावा संकुल व प्रखंड के सभी विद्यार्थियों का बैंक खाता खोलने पर वहां के सीआरपी और बीआरपी को भी पुरस्कृत किया जाएगा। इस संबंध में राज्य के सभी जिलों को शिक्षा विभाग ने निर्देश दे दिया है। Ranchi कांटाटोली फ्लाईओवर निर्माण के दौरान इंजीनियर की मौत। राजधानी के कांटाटोली फ्लाईओवर के निर्माण के दौरान बड़ा हादसा हुआ है। निर्माण के दौरान एक क्रेन पलट गया, जिससे वहां काम कर रहे एक सिविल इंजीनियर की दर्दनाक मौत हो गई। हादसे से मृतक परिजनों और मजदूरों में आक्रोश है। घटना लोअर बाजार थाना क्षेत्र की है। बाबूलाल मरांडी ने की राष्ट्रपति शासन की मांग। ईडी के शपथ पत्र के बाद राज्य में सियासत तेज हो गई है। पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी ने Jharkhand की स्थिति को देखते हुए राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग की है। विधानसभा के शीतकालीन सत्र में भाग लेने पहुंचे बाबूलाल मरांडी ने मीडिया कर्मियों से बात करते हुए कहा है कि जिस तरह से मुख्यमंत्री के प्रेस सलाहकार ने केस को मैनेज करने की कोशिश की, इससे साफ लगता है कि राज्य में कैसी स्थिति है। उन्होंने कहा है कि पहले ठेका को मैनेज करने की कोशिश होती है और अब उनके प्रेस सलाहकार केस को मैनेज करने का प्रयास करते हैं। लगता है कि राज्य में गुंडों का शासन है। गौरतलब है कि बरहड़वा टोल प्लाजा विवाद मामले में ईडी ने मंत्री आलमगीर आलम और पंकज मिश्रा को क्लीन चिट देने के मामले में हाई कोर्ट में शपथ पत्र दायर किया है। धन्यवाद।